और वहीं Rajasthan के श्री गंगानगर जिले में रविवार रात बस और ट्रक की भीषण टक्कर में तीन लोगों की मौत हो गई और वहीं अनूपगढ़ थाना क्षेत्र में हुई टक्कर के बाद दोनों वाहनों में आग लगी और बस से तीन जले हुए शव बरामद किया गया। और वहीं अनूपगढ़ अधिकारी जयदेव सियाग ने बताया कि टक्कर के बाद करीब 20 यात्री बस से बाहर निकलने में सफल रहे, जबकि तीन लोगों की आग की चपेट में आने से दर्दनाक मौत हो गई। और वहीं अनूपगढ़ थाने के एसएचओ ने बताया कि हादसे में ट्रक चालक और क्लीनर के भी मारे जाने की आशंका है। और वहीं Rajasthan के Sikar में बड़ा हादसा हुआ और यहां के रिंग्स क्षेत्र में शनिवार देर शाम राष्ट्रीय राजमार्ग बावन पर एक कार पुलिस से नीचे जा गिरी और वहीं हादसे में कार सवार पांच लोगों की मौत हो गई और मृतकों की पहचान अब तक नहीं हो पाई है। और वहीं जानकारी के मुताबिक हादसा बावड़ी टिकरिया गांव के पास राष्ट्रीय राजमार्ग पर बनी पुलिया पर हुआ है और Sikar से जयपुर के जा रही कार जब पुलिया से नीचे गिरी तो आवाज सुनकर स्थानीय लोग घटनास्थल की ओर भागे और पुलिस ने भी मौके पर पहुंचकर बचाव कार्य संभाला और पुलिस ने लोगों की मदद से कार में सवार पांच लोगों को काफी मशक्कत के बाद निकाला गया और वहीं गंभीर हालत में सभी को एम्बुलेंस की मदद से हॉस्पिटल भिजवाया गया, जहां डॉक्टरों ने पांचों को मृत घोषित कर दिया और बाकी तीन मृतकों की शिनाख्त अभी पुलिस की ओर से की जा रही है। जिस कार से यह हादसा हुआ वो बीकानेर में पंजीकृत है। Rajasthan सरकार ने बच्चों को ऑनलाइन गेम की लत से बचाने के लिए एडवाइजरी जारी करी है और वहीं इसमें पालकों और शिक्षकों को ऐसे उपाय बताए गए जिनसे वो बच्चों को ऑनलाइन गेमिंग का आदी होने से बचा सकते हैं। और वहीं Rajasthan स्कूल शिक्षा परिषद ने शनिवार को यह एडवाइजरी जारी की है और इसमें ऐसे तकनीकी बिंदुओं का सुझाव दिया गया जो गेमिंग में बच्चों की गतिविधियों पर नजर रखने और उनकी भागीदारी में मददगार हैं। और वहीं माता-पिता और शिक्षकों को ये देखने के लिए कहा गया है कि क्या बच्चे असामान्य तरीके से व्यवहार कर रहे हैं, क्या वो ज़्यादातर ऑनलाइन गतिविधियों में शामिल है या उनके ऑनलाइन समय में विशेष रूप से सोशल मीडिया पर अचानक वृद्धि हुई है, क्या वो इंटरनेट का उपयोग करने के बाद आक्रामक हो जाते हैं।
Rajasthan के राजधानी जयपुर में एक शर्मनाक घटना सामने आई। ऑनलाइन क्लास के दौरान एक बच्ची के पिता ने स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप पर कई अश्लील वीडियो भेज दिए और इसके बाद तो हड़कंप मच गया और ग्रुप एडमिन ने पहले सभी वीडियोस को डिलीट किया और स्कूल प्रशासन को इसकी जानकारी भी दी और स्कूल प्रशासन ने आरोपी के खिलाफ केस भी दर्ज करवाया और पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया। एक पिता ने कथित रूप से गलती से बेटी के स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप में एक नहीं पूरे दस अश्लील वीडियो डाल दिए और ऑनलाइन क्लास के दौरान ग्रुप में आए अश्लील वीडियो देखकर हर कोई चौंक गया और स्कूल प्रशासन भी वीडियोस देख हैरान रह गया और आरोपी के खिलाफ पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया और घटना की जानकारी मिलते ही प्रिंसिपल राम प्रसाद चावला ने मोहाना थाने में पॉक्सो एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करवाया। अब पुलिस ने आरोपी पिता साबिर अली को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया, जहां कोर्ट ने पुलिस हिरासत में भेज दिया है। और वहीं Rajasthan की गहलोत सरकार ने अचानक से दो कलेक्टर समेत 25 आईएएस अधिकारियों के तबादले कर दिए और सरकार ने जिन अधिकारियों की लिस्ट जारी की है उनमें तीन ऐसे सीनियर आईएएस अधिकारी भी हैं जिनके पुराने अनुभवों को देखते हुए पुराने विभागों में भेज दिया गया है। और ये वो अधिकारी हैं जो वसुंधरा सरकार में इन विभागों की जिम्मेदारी संभालते थे। और वहीं अतिरिक्त मुख्य सचिव सुबोध अग्रवाल को ऊर्जा विभाग दिया गया था, जो वर्तमान में उनके पास है, और उन्हें Rajasthan अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड का सीएमडी बनाया गया। और वहीं प्रधान रेजिडेंट कमिश्नर नई दिल्ली रोली सिंह को Rajasthan में सामान्य प्रशासन विभाग, estate state motor garage protocol और नागरिक उड्डयन विभाग का प्रमुख सचिव बनाया गया है। तो वहीं प्रतापगढ़ कलेक्टर रेणु जयपाल को बंदी का कलेक्टर बनाया गया और वो आशीष गुप्ता का स्थान लेंगे और जिन्हें वाटर शेड विकास और मृदा संरक्षण विभाग में निदेशक के रूप में स्थानांतरित किया गया है।